हमारे पास क्या दे रखा है, एक सेम है, हमारे पास एक मेटल है जो एम प्लस में जा रहा है, एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है। अब मेटल को हम डायरेक्टली प्लस टू में भेज रहे हैं जिसमें टू इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है, ठीक है। अब incorrect statement among the following, देखिए इसमें क्या बोला गया है, मेटल है, मेटल को हमने क्या किया, एम प्लस में भेज दिया। एम प्लस में जाते ही हमारा जो ये स्टेप रहा, ये स्टेप कौन सा रहा, आयनाइजेशन एनर्जी फर्स्ट। अब हमने क्या किया, मेटल गैसियस को जब हम डायरेक्ट टू में कन्वर्ट करेंगे तो वो फर्स्ट से तो होता हुआ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से यहाँ तक जाने में ये हमारा आई ई वन था और ये क्या है, आई ई टू है। तो यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना लगा, 200, और यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना लग रहा है, देखिए फर्स्ट स्टेप में जाने में कितना लग रहा है, 100। तो और डायरेक्ट जब हम यहाँ से यहाँ भेज रहे हैं, मतलब हम जब डायरेक्ट भेज रहे हैं यहाँ से यहाँ, तो कितना लग रहा है, 300। इट मीन्स यहाँ से यहाँ तक का तो 100 है, तो यहाँ से यहाँ तक का कितना होगा, 200। ओके, तो अब क्या बोल रहा है, I E one of M G is hundred, मतलब कि मेटल जो हमारा गैसियस में है उससे पहला इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट देना पड़ रहा है, सही बात। I E one of M plus, मतलब ये जो हमारा एम प्लस बना, अब इसका फर्स्ट आयनाइजेशन, मतलब अब यहाँ से पहला इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो ऑलरेडी इस पे प्लस चार्ज है, तो पहला इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो किसमें कन्वर्ट होगा, टू प्लस में कन्वर्ट होगा। तो उसका जो पहला इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं उसमें जो एनर्जी लग रही है वो कितनी है, 200 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये भी बात सही है। अब I E two of M G is 200 electron volt, ठीक है। अब देखिए इस स्टेप को हम दो नाम दे सकते हैं, या तो आप बोलिए I E one of M plus बोल सकते हैं, या आप इसको second step of M G भी बोल सकते हैं। तो आई ई वन के लिए अगर 200 है तो I E two of M G के लिए भी क्या रहेगा, 200। तो ये भी स्टेप हमारा क्या है, सही। लेकिन I E two of M G is 300, मतलब अब बोल रहे हैं कि इसी स्टेप में हमारा टोटल 300 यूटिलाइज हो रहा है, नहीं, 300 हमारा कंप्लीट यूटिलाइज हो रहा है। 300 किसमें यूज हो रहा है, I E one plus I E two equal to कितना आ रहा है, 300 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ रहा है। इट मीन्स हमारा कौन सा ऑप्शन गलत है, हमारा डी ऑप्शन क्या है, गलत है।